कानपुर के नवनियुक्त police commissioner IPS Akhil Kumar ने अपनी ज्वाइनिंग के साथ ही अपने कार्यों से जनता का दिल जीत लिया है। उन्होंने शहर की सबसे प्रमुख कही जाने वाली यातायात समस्या पर जनता को निजात दिलाने के लिए अब ऊपर से निचले क्रम तक की ज़िम्मेदारी महिला अधिकारियों के हाथों सौंप दी है, जिसमें एडीसीपी सेंट्रल आरती सिंह को यातायात का अतिरिक्त प्रभार देते हुए डीसीपी बनाया गया है। वहीं उनके साथ एडीसीपी शिवा सिंह और अंकिता शर्मा को यातायात विभाग में एडीसीपी बनाया गया है। इसके साथ ही एसीपी सृष्टि सिंह को बनाया गया है। इसे लेकर शहर की महिलाओं ने पुलिस कमिश्नर अखिल कुमार के इस निर्णय को महिला सशक्तिकरण की ओर कदम मानते हुए इसका स्वागत किया है। उनका कहना है कि महिलाओं के अंदर किसी भी कार्य को खूबसूरती से करने की बेहतर समझ होती है। इससे पहले भी डीसीपी रवीना त्यागी ने कानपुर की यातायात व्यवस्था में काफी नए नए प्रयोग करते हुए उसे बेहतर बनाया था, जिसके बाद कानपुर की ट्रैफिक व्यवस्था में बड़े पैमाने पर सुधार देखने को मिला था। वहीं इस बार पूरी तरह से शहर की यातायात व्यवस्था महिला अधिकारियों के हाथों है, जिसके बाद देखना होगा कि प्रयोग कितना सार्थक होता है। sahara samay संवाददाता अनुराग श्रीवास्तव ने पुलिस कमिश्नर के इस कदम पर शहर की कुछ महिलाओं से बातचीत की। आइए आपको सुनवाते हैं कानपुर की महिलाओं का इस बारे में क्या कुछ कहना है।
कानपुर की सबसे बड़ी जो समस्या इस वक्त निखर कर आ रही है वो है यातायात व्यवस्था। अगर बात करी जाए तो कानपुर में लगभग हर चौराहा, हर गली, अगर आप घर से निकल रहे हैं तो यातायात की जो अव्यवस्थाएं हैं उनमें बहुत गहराई से आपको अव्यवस्थाओं का सामना करना पड़ता है। इससे निपटने के लिए कानपुर के जो नव आगंतुक कमिश्नर हैं अखिल कुमार, उन्नीस सौ चौरानवे बैच के ips अधिकारी हैं। इन्होंने आते ही यातायात व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए, यूँ कह सकते हैं कि इससे जो आम जनता उसे मुक्ति दिलाने के लिए इन्होंने सारी जिम्मेदारी है वो केवल यातायात की महिला अधिकारियों को दे दी है। इस पर कानपुर की कई ऐसी महिलाएं हैं, उनका क्या कहना है, क्या सोचना है, इस पर बात करने के लिए आज sahara samay की टीम एक सोसाइटी में आई है। हमारे साथ कुछ महिलाएं यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हैं, मौजूद हैं। आज इनसे राय लेंगे कि एज एन फीमेल आप क्या सोचते हो इस जो ये निर्णय है नए पुलिस कमिश्नर का। तो सबसे पहले हमसे बात करने के लिए एक मैम यहाँ पर मौजूद है। मैम, सबसे पहले आपका नाम जानना चाहूँगा।
मेरा नाम डॉक्टर सुभाषिनी खन्ना है और मैं एसएस फाउंडेशन की फाउंडर हूँ।
मैम, एक आते ही आते नए पुलिस कमिश्नर आए हैं, इन्होंने एक स्टैंड लिया, महिलाओं के हाथों में पूरी कमान, तो कैसे देख रहे हैं एक महिला होने के नाते?
अ, अगर कानपुर में शुरुआत करें ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए तो पिछले समय महीने पे डीपी डीसीपी रवीना त्यागी जी का ट्रांसफ़र हुआ और जिनने शहर के अंदर काफ़ी बड़े बदलाव करे, जितने भी डाइवर्जन्स लगाए, जिस जगह पे लगाए, तो उन जगहों पर हमें यातायात में काफ़ी सुविधा मिली, ट्रैफिक जाम बहुत कम हो गया। जो शहर की बॉटल नेक थी कचहरी, उसका ट्रैफिक सबसे बड़ा प्रॉब्लम था जो सॉल्व हो गया। तो हम उम्मीद करते हैं कि अखिल कुमार जी हमारे जो पुलिस कमिश्नर हैं, उनका ये डिसीज़न बहुत ही आ, सही साबित होगा आगे आने वाले समय में। तो इसी उम्मीद के साथ हम उनके निर्णय को बहुत अच्छे से स्वीकार करते हैं और कानपुर में बदलाव लाने की उम्मीद रखते हैं।
कुछ और भी फीमेल्स हैं, इनसे भी हम बात करने का प्रयास करेंगे। मैम, आप भी एक फीमेल हैं, आपके नज़रिए से कैसे देखते हैं आप इन्हें?
मेरे नज़रिए से ये डिसीज़न मिस्टर अखिल जी का बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जब मैं अपने टाइम में जब मैं ऑफ़िस जाती थी तो, तो मुझे यातायात का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती थी और वो प्रॉब्लम मैं पर्सनली खुद की बता रही हूँ। जितने भी ये मेल्स पुलिस ट्रैफिक पुलिस वाले थे, इन्होंने यो लेडीज़ को ज़रा सा वेव करो या थोड़ा सा मुस्कुरा दो तो ये ट्रैफिक रूल्स को वहीं पे ब्रेक कर देते थे। But I am very much happy to this decision कि उन्होंने ये मेल फीमेल को जो दिया है, फीमेल एक बहुत ही स्ट्रिक्ट लेडी होती हैं, बहुत ही अपने काम को बहुत ही अच्छे तरीके से करती हैं और मुझे ये लगता है कि ये आपने डिसीज़न लेके बहुत अच्छा किया है। Thank you so much Akhil ji.
एक और यहाँ पर कुछ हमारे साथ महिलाएं, मैम आप किस तरह से
जिस तरह से मैं देखती हूँ, जैसे इस महिलाओं का काम सिर्फ घर संभालना ही नहीं है और महिलाएँ बहुत अच्छी तरह से इस चीज़ को साबित करेंगी कि वो कानपुर के ट्रैफिक को जो हर जगह कैसी व्यवस्था रहती है सभी जानते हैं। और अभी दो तीन दिन से तो मैं देख ही रही हूँ कि बहुत ज़्यादा सुधार देखने को मिल रहा है। अगर महिलाएँ घर अच्छे से संभाल सकती हैं तो ट्रैफिक व्यवस्था भी बहुत अच्छे से संभालेंगी।
बिल्कुल, अभी क्योंकि कई ऐसी व्यवस्थाएं हैं, कानून की भी व्यवस्था है, क्राइम की व्यवस्था है, उन पे भी कई जो ऐसी महिला अधिकारी हैं उनको यहाँ पर रखा गया। कुछ और लोग हैं, इनसे भी ओपिनियन जानते हैं। मैम, आप किस तरह से देखती हैं, क्योंकि कई कानून की व्यवस्थाओं के साथ साथ महिलाओं का ये अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, ऑलरेडी वो कानून को व्यवस्थित करने में लगी हुई हैं, लेकिन अतिरिक्त ये प्रभार दिया गया है, आप किस नज़रिए से देखती हैं, अभी तक क्या फेस किया आपने?
बहुत प्रॉब्लम्स होती थी हम लोग को जब जाते थे ट्रैफिक, बच्चों को स्कूल से लेना है, पिक करना है, ट्यूशन जाना है, इतना ट्रैफिक होता था। लेकिन अखिल कुमार सर जी ने ये डिसीजन लिया कि लेडीज़ को आगे किया, तो ये एक हम लोग को अपॉर्चुनिटी मिली। हम लोग को देख के खुशी सीखने को मिलता है कि हाँ, जब उन्होंने कहा तो हम कर सकते हैं, हम दिखा सकते हैं, हम लोग प्रूव कर सकते हैं, तो जानने बहुत खुशी और उसमें बहुत सॉल्व भी हुई है प्रॉब्लम्स, ट्रैफिक भी कम मिलता है हम लोग को और भी आराम से हम ट्रैफिक रूल्स ही फॉलो करते हैं, सब अच्छा लगता है।
तो मैम, आपसे भी जानना चाहूँगा, आप भी सोसाइटी की रहने वाली फीमेल में हैं, कैसे आप देखते हो यहाँ पर कि अभी तक क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस किया आप लोगों ने?
हम लोग जब भी कहीं घर से बाहर निकलते थे तो मतलब जो भी पब्लिक होती है वो बहुत उल्टे सीधे ढंग से निकलती है, जो ट्रैफिक को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हम लोग फेस करते थे। तो अभी बहुत हम लोग को सलूशन इसका मिल गया है कि लेडीज़ बहुत अच्छे से मैनेज कर रही हैं और उन्होंने जो भी डिसीजन लिया है सर ने तो वो बहुत अच्छे लिया है हमारे लिए।
वहीं अगर बात करी जाए तो पिछले एक दो दिन में ट्रैफिक में काफ़ी सुधार भी नज़र आ रहा है इस डिसीजन के बाद। अच्छा, कुछ लोग और भी हैं, हम इनसे ये बात करने का प्रयास करेंगे कि एक फीमेल के नाते ये जो काफ़ी बदलाव हो रहा है वो तो साफ तौर पर देखने को मिल रहा है, लेकिन आगे और किस तरह से जो ये अधिकारी हैं किस तरह से एक ओपिनियन के तहत भी एक जानकारी करेंगे कि कैसे और सुधार लाया जा सकता है। तो एक मैम आपसे जानना चाहूँगा कि अगर सुधार की बात करी जाए तो आपका क्या एक ओपिनियन है कि और क्या-क्या इम्प्लीमेंट करना चाहिए?
मेरे ख्याल से लोगों को ट्रैफिक रूल्स के बारे में अवेयर कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कानपुर में रहकर बहुत कम लोग उस ट्रैफिक रूल को फॉलो करते हैं, जबकि बाहर यही कानपुर के लोग बाहर जाते हैं, बैंगलोर वगैरह जाते हैं, वहाँ पर उस रूल को फॉलो कर लेते हैं, लेकिन यहाँ आगे निकलने की होड़ में बहुत परेशान करते हैं।
तो कहीं ना कहीं मानते हैं कि जो रूल्स ना फॉलो करना हमारी आपकी भी कुछ कमी है, इसको तो इसमें सुधार भी थोड़ा सा लाना चाहिए, कानून और थोड़े सख्त बनाने चाहिए। ठीक है मैम, आपसे जानना चाहूँगा आप किस तरह से बदलाव की एक मुहिम में एक हिस्सा बनना चाहते हो और किस तरह से आप चाहते हैं कि कुछ और बदलाव हो?
अब औरतें तो मतलब जैसे लेडीज़ जो आगे कर रही हैं वो बहुत अच्छा कर रही हैं और आगे और जैसे अवेयरनेस से और चेंजेस आएँगे।
तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो यहाँ इस सोसाइटी की रहने वाली जितनी भी फीमेल्स हैं उन्होंने इस अखिल कुमार जी के नए प्रयोग पर जो एक खुशी जाहिर की है। कह सकते हैं कि महिलाओं के हाथ में सिर्फ बेलन और कलछुरी नहीं होनी चाहिए, महिलाओं के हाथों में देश की ऐसी कई कमान होनी चाहिए, क्योंकि कई देश में शायद आज के समय में जो एक फीमेल्स हैं वो नाम रोशन कर रही हैं एक अधिकारी के तौर पर, और कई ऐसे कार्य क्षेत्र हैं जहाँ पर लगातार महिलाएं नाम रोशन कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं अखिल कुमार के इस पहले कदम को एक जितनी भी फीमेल्स हैं ये स्वागत योग्य बता रही हैं। कानपुर से वीडियो जर्नलिस्ट रवि शर्मा के साथ sahara samay के लिए अनुराग श्रीवास्तव।